नमस्कार दोस्तों, रेडी टू Guide चैनल में मैं आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं दोस्तों। तो दोस्तों एक कमेंट्स आया है यहां पर जिसका हम रिप्लाई देने वाले हैं, क्योंकि ये सभी इन्वेस्टर्स के लिए बहुत ही ज़रूरी है। यहां पर आप देख सकते हो पवन कुमार जी का एक कमेंट्स है जो कि एक कमेंट्स किया है और कमेंट्स क्या है कि सर्टिफिकेट भिजवाए भिजवाएं तो एड्रेस दिया है लेकिन किसको भेजना है नाम नहीं लिखा है, प्लीज़ सर बताएं। तो दोस्तों ऐसा नहीं है। अब यहाँ पर जो इन्होंने कमेंट्स किया है वो इसलिए किया है कि दस हज़ार से पंद्रह हज़ार रुपये वाले निवेशकों को जो है सेबी की तरफ से एसएमएस आ रहा है, जिसमें आपको ओरिजिनल सर्टिफिकेट की जो कॉपी है दोस्तों इस एड्रेस पर भेजनी है। आप एड्रेस देख सकते हैं, इस एड्रेस पर भेजनी है जो कि दिया हुआ है यहाँ पर PO box 66 Belapur post office Navi Mumbai 400614। तो अब यहाँ पर इनका कहना है कि सर यहाँ पर नाम तो नहीं है और हम भेजें किसको? तो दोस्तों किसको नहीं, आपको इस एड्रेस पर भेजना है। ये एड्रेस ही आपका उस ऑफिस का है। अगर आप ज़्यादा से ज़्यादा करना चाहते हैं तो आप इस एड्रेस को लिखने के बाद पीछे लिख सकते हैं SEBI, अपनी तसल्ली के लिए। अगर आपको लगता है तो आप सेबी लिख सकते हैं। उससे होगा क्या दोस्तों कि ये कंफर्म हो जाएगा कि हमने ये सेबी को भेजा, क्योंकि ये जो डिटेल है आपके पास ये सेबी के तरफ से ही दोस्तों आपको देखने को मिली है। तो आप यहाँ पर सेबी टाइप कर सकते हैं, या ये एड्रेस ओनली उन्हीं का ही है, यानी कि लोढ़ा कमेटी का। तो यहाँ पर आप टेंशन ना ले, ये एड्रेस जैसे ही आप अपने लिफाफे पर डालकर सेंड करेंगे दोस्तों तो ऑटोमेटिकली वहीं पर पहुंच जाएगा। और दोस्तों किस तरीके से आपको अपना लिफाफा पैक करना है वो मैं आपको बताने वाला हूं। तो दोस्तों उससे पहले मैं आपको ये बता देता हूं, जो कि अभी तक यहां पर आप देख सकते हो refund to investors PACL limited Justice Lodha, यानी कि pacl refund वाली जो वेबसाइट है दोस्तों, यहाँ पर भी आपको एक न्यूज देखने को मिलेगी। नोटिस अपडेट हो चुका है और यहाँ पर भी क्लियर बताया गया है कि public notice with regards to submission of original certificate for refund is available in the public notice section. तो दोस्तों आप देख सकते हो अब यहाँ पर भी आपको अपना ओरिजिनल बॉन्ड भेजना है, यहाँ पर भी आपको देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर है कि आप पब्लिक नोटिस में देख सकते हो। तो पब्लिक नोटिस दोस्तों यहाँ पर है, आप देखेंगे जैसे ही आप यहाँ पर क्लिक करेंगे आपके सामने हिंदी इंग्लिश दो लैंग्वेज में है कि आप हिंदी में लिखना चाहते हैं या इंग्लिश में। जैसे ही आप क्लिक करेंगे दोस्तों तो आपके सामने इस तरीके से पब्लिक नोटिस जो ओपन हो जाता है। और दोस्तों अब आपको ये कैसे भेजना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने है कि मूल प्रमाण पत्र प्रस्तुत करने को कहा जाएगा, निवेशक कृपया कृपया मूल प्रमाण पत्र इस पते पर भेजवाएं। अब दोस्तों ये वाला मैटर जो है आपको देख लेना है, कॉपी कर लेना है, इसको आपको लिख के रख लेना है। और जब आप लाएंगे एक एनवलप, आपको ऐसा एनवलप लाना है दोस्तों, आप देख सकते हो इस तरीके का एनवलप आपको लाना है। और जब ऐसा एनवलप आप ले आएंगे दोस्तों तो यहाँ पर आपको लिखना है टू, यहाँ पर आप टू लिखेंगे और टू लिखने के बाद दोस्तों जो एड्रेस है, कौन सा वाला एड्रेस, जो पब्लिक नोटिस में दोस्तों एड्रेस दिया गया है ये वाला, इस एड्रेस को आपको लिखना है एनवलप के पीछे, यानी कि यहाँ पर। तो यहाँ पर आप दोस्तों इसको लिख देंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद दोस्तों आपको आना है अपने pacl बॉन्ड में, यानी कि सर्टिफिकेट में, और यहाँ पर आप देखेंगे सर्टिफिकेट रजिस्ट्रेशन नंबर लिखा हुआ है, रजिस्ट्रेशन नंबर दोस्तों, जो कि मैक्सिमम you से स्टार्ट होता है। इस नंबर को भी आपको लिखना है। इसको कहाँ लिखना है दोस्तों ये भी देख लीजिए, इसको आपको लिखना है इस साइड में। तो यहाँ पर आप लिखेंगे pacl सर्टिफिकेट नंबर और यहाँ पर लिखेंगे जो एड्रेस आपको सेबी की तरफ से दिया गया है। तो यहाँ पर ऊपर की साइड आपको लिखना है और अंदर इसके अंदर जो है आपको एनवलप में pacl का बॉन्ड रखकर दोस्तों उसको फेविक्विक से चिपका देना है ताकि वो जो है ओपन ना हो पाए, और आपको ये जो है पार्सल कर देना है दोस्तों, पोस्ट ऑफिस में आपको ये पोस्ट कर देना है। तो दोस्तों इतना ही काम आपको करना है और कोशिश करें आपकी हाई स्पीड पर कर दें दोस्तों, ऐसा ना हो कि कहीं ये रुक जाए, सेबी के पास ज़रूर जाना चाहिए। तो इस बात का आपको विशेष तौर पर ध्यान रखना है दोस्तों। और ओरिजिनल कॉपी भेजने से पहले उसकी जो है फोटो कॉपी, स्कैन कॉपी आप अपने पास बॉन्ड की जरूर रखें दोस्तों। तो आशा करते हैं दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आप समझ गए होंगे कि किस तरीके से आपका, आपको अपना जो pacl का बॉन्ड है वो सेंड करना है दोस्तों। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching video.